वर्तमान समय में बिहार बोर्ड से जो क्लास ट्वेल्व के छात्र छात्राओं का सितंबर वाला मासिक परीक्षा का आयोजन हो रहा है, तो इसमें आर्ट्स स्ट्रीम के जिन भी विद्यार्थियों का भी हिस्ट्री का एग्जाम नहीं हुआ है उनके लिए देखिए यहाँ पे हूबहू question paper है, तो इसकी हम लोग चर्चा करेंगे कि ऑब्जेक्टिव का उत्तर सही क्या होगा और सब्जेक्टिव का उत्तर आपको कैसे लिखना है। और मैं बार बार आपको बताता हूँ, चूंकि ये प्रश्न पत्र बिहार बोर्ड की तरफ से सेट करके भेजा गया है इसलिए हम लोग इसकी चर्चा करें, क्योंकि यहाँ से कुछ प्रश्न फाइनल बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिल सकते हैं। तो आज चाहे आपका एग्जाम हो गया है तो आपको ध्यान से देखकर जो मैं सही उत्तर बता रहा हूं उसको याद जरूर कर लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का उत्तर। अगर आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो आपके लिए हूबहू ओरिजिनल question paper है, तो आप पहले से तैयार करके जा सकते हैं, लेकिन इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको याद कर लेना है, ठीक है, चाहे पहले याद करें या एग्जाम देने के बाद आकर आपको याद करना है, क्योंकि ये बिहार बोर्ड की तरफ से सेट करके भेजा गया प्रश्न पत्र है और इसे बता रहा है कि किस रूप में फाइनल बोर्ड एग्जाम में प्रश्न आएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। तो ये किनके प्रश्न पत्र की हम लोग चर्चा करेंगे, तो हिस्ट्री इतिहास का है, विषय कोड देखिए तीन सौ इक्कीस, एकदम ओरिजिनल question paper है, हिंदी इंग्लिश दोनों में। तो काफी विद्यार्थियों का प्रश्न है कि पूरा ओरिजिनल question paper लेकर ही चर्चा कीजिए, तो हम लोग ओरिजिनल question paper ही लेकर चर्चा कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए क्लास ट्वेल्व का मासिक परीक्षा सितंबर का पेपर है, ठीक है। आइए देखते हैं क्या बिहार बोर्ड प्रश्न पूछा है, सही उत्तर क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न में एक से तीस तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, पच्चीस का आपको जवाब देना है, किसी भी पच्चीस का जवाब देना है। अब यहाँ पे देखिए किसी छात्र के द्वारा सेंड किया गया, तो यहाँ पे जो टिक है उसको हो सकता है मे बी सही हो, हो सकता है सही नहीं हो, बट जो आंसर मैं बताऊंगा वही आपको सही मानना है। अब ध्यान से अगर आपको उत्तर मालूम होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में एक एक प्रश्न का उत्तर देते चलिएगा कि पहले का क्या होगा, दूसरे का क्या होगा। इसके बाद हम लोग सब्जेक्टिव प्रश्न भी मतलब चर्चा कर लेंगे। पहला नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित था, ठीक है, मोहनजोदड़ो जो है किस नदी के किनारे स्थित था, आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। तो ये तो प्रश्न कई बार मैं इंटर बोर्ड एग्जाम में आर्ट्स के हिस्ट्री के पेपर में पूछा गया प्रश्न है, सिंधु नदी के किनारे, याद रखेंगे ऑप्शन बी। कह रहे कि कौन सा हड़प्पा स्थल राजस्थान से संबंधित है, राजस्थान से कौन सा हड़प्पा स्थल संबंधित है, तो कालीबंगा। कालीबंगा जिसका अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियां, ये राजस्थान से संबंधित है, तो दूसरा का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखते हैं। यहां पे तीसरा नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है, ध्यान से देखेंगे। कह रहा है कि उन्नीस सौ बाईस में मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी। उन्नीस सौ इक्कीस में हड़प्पा का, उन्नीस सौ बाईस में मोहनजोदड़ो का खोज होता है, तो मोहनजोदड़ो का खोज किसने किया था आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है, तो राखल दास बनर्जी ने। तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। यही पूछता हड़प्पा का, तब क्या होता, दयाराम सहनी। चलिए अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्नानागार का अवशेष कहां से मिला है, तो कहां से मिला है, मोहनजोदड़ो से। विशाल अन्नागार पूछे, विशाल स्नानागार पूछे तो सभी कहां से मिले हैं, मतलब कि मोहनजोदड़ो से। देखिए यहां पे क्या पूछ रहा है कि मतलब कि यहां पे देखेंगे ग्रेट बाथ, ठीक है, तो ये मोहनजोदड़ो से, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा चौथे नंबर प्रश्न का। चलिए पांच नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो उन्हें आयरन का अर्थात कि लोहा का ज्ञान नहीं था, तो ऑप्शन सी पांच नंबर प्रश्न का सही उत्तर याद रखेंगे। छठा नंबर प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में सबसे प्राचीनतम वेद, तो सबसे प्राचीनतम वेद कौन है? ऋग्वेद है सर, ऑप्शन ए के साथ जाएंगे, तो छठा का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। देखते चलिएगा, ओरिजिनल question paper है, हूबहू यहाँ पे देख रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न यहाँ पे सात नंबर कह रहा है आपसे कि उपनिषद की रचना कब हुई? When were the Upanishad composed? Upanishad की रचना कब हुई आपसे पूछा जा रहा है। तो उपनिषद की रचना उत्तर वैदिक काल में, लेटर वैदिक पीरियड में होता है। अर्थात कि आप जानते हैं ऋग वैदिक युग किसे बोलते हैं, जिसमें ऋग्वेद का रचना हुआ। उसके बाद उत्तर वैदिक काल की जब शुरुआत होता है, ऋग वैदिक काल के बाद जो वैदिक काल, तो फिर उत्तर वैदिक काल, तो उसमें जो भी आपका था ऋग्वेद को छोड़कर शेष तीन अथर्ववेद, सामवेद आपका, ये सभी वेद, और उसके साथ साथ उपनिषद की रचना हुआ, आरण्य, ब्राह्मण सभी का रचना उत्तर वैदिक काल में हुआ था। चलिए, बोध गया का संबंध किस धर्म से है? तो बोध गया आप समझ रहे हैं किससे होगा, बौद्ध धर्म से, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। संलेखन किस धर्म से संबंधित है? संलेखन जो है वो किस धर्म से संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से। मृत्यु की एक कला है संलेखन, तो नौ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो आठ का याद रखेंगे डी है, नौ का ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। दस नंबर प्रश्न है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, लुम्बिनी वन में, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुआ था? अब आपसे मैं पूछूं कि प्रथम जिस भी प्रश्न का उत्तर मालूम है, कभी भी क्लास को देखें, मैं बार बार बोल रहा हूं कि September का मासिक परीक्षा इसलिए हम लोग नहीं चर्चा करें, बल्कि ये सभी प्रश्न Bihar बोर्ड स्टेट करके भेजा, यहां से प्रश्न इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 के पेपर में भी देखे जा सकते हैं, इसीलिए हम लोग चर्चा करें तो ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई थी? तो ग्यारह का सही उत्तर है आपका ऑप्शन सी राजगृह में, ठीक है, राजगृह में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बारह नंबर आपसे कह रहा है कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो कहां थे? महावीर स्वामी कहां पे हैं? तो ऑप्शन ए पे, तो यही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? महावीर स्वामी थे, तो बारह का सही उत्तर है ऑप्शन ए। प्रथम जैन संगति कब हुई थी? प्रथम जैन संगति कब हुई थी? तो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था, तो ऑप्शन डी सही उत्तर याद रखेंगे। करें महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। महावीर के बचपन का नाम क्या था? वर्धमान, तो चौदह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध जैन धर्म से है। और हीनयान और महायान का संबंध किस धर्म से है? तो हीनयान महायान का धर्म बौद्ध धर्म से है संबंध, मतलब ठीक है, क्योंकि बौद्ध धर्म आगे चलकर हीनयान महायान दो शाखा में बट गया।
और यहाँ पे जैन धर्म आगे चलकर श्वेतांबर और दिगंबर दो शाखा में बढ़ गया। फिलहाल ऑप्शन सी सही उत्तर है। सूत पिटक किस धर्म का ग्रंथ है? तो बौद्ध धर्म का, याद रखेंगे। सूत पिटक किस धर्म का ग्रंथ है? तो बौद्ध धर्म का। ये भी प्रश्न मैं बार बार बोल रहा हूँ, इंटर बोर्ड एग्जाम में कई बार पूछा गया प्रश्न है। अब बौद्ध धर्म के देखिए त्रिपिटक ही हम लोग पढ़ते हैं, सूत पिटक, अभिधम्म पिटक, तो उसी में से सूत पिटक आया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखेंगे सत्रह नंबर। कह रहा है आपने से कि ऋग वैदिक आर्यों के सबसे प्रमुख देवता कौन थे? तो ऋग वैदिक काल के आर्य थे, तो उनके प्रमुख देवता कौन थे? आपसे प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो इंद्र थे। उनके प्रमुख देवता कौन थे? इंद्र। महावीर ने पहला उपदेश कहाँ दिया था? महावीर स्वामी ने अठारह नंबर आपसे प्रश्न है कि महावीर स्वामी ने पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो राजगृह में। तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा अठारह नंबर प्रश्न का। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न, किस शासक के समय में जैन धर्म का प्रसार दक्षिण भारत में हुआ? मतलब किस शासक के संबंध में जैन धर्म का प्रसार दक्षिण भारत में हुआ था? तो चंद्रगुप्त मौर्य में, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो अपने अंतिम मतलब कि शासनकाल करने का अंतिम समय में जैन मुनि बन गया था, जैन धर्म को अपना लिया था और इसी नहीं कर्नाटक के जंगल वगैरह में जाकर वहां पे इसका प्रचार प्रसार किया था। तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न बीस नंबर। फिर निम्नलिखित में से किसे विष्णु का अवतार माना गया है? चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे है। महात्मा बुद्ध को क्या माना जाता है? विष्णु का अवतार। तो बीस का सही उत्तर याद रखेंगे ऑप्शन बी। हड़प्पा स्थल आलमगीरपुर का संबंध किस राज्य से है? तो आलमगीरपुर मेरठ अर्थात कि यूपी उत्तर प्रदेश में, यहाँ पे दिया गया उत्तर प्रदेश, यहाँ पे ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा आपका इक्कीस नंबर प्रश्न का। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के किस स्थान को मृतकों का टीला कहते हैं? तो मोहनजोदड़ो को। मोहनजोदड़ो को क्या बोलते हैं हम लोग? मृतकों का टीला। तो यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। तो याद रखेंगे मृतकों का टीला मोहनजोदड़ो। देखिए काफी हड़प्पा सभ्यता से प्रश्न है। आगे कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार लगभग कितने मतलब लाख वर्ग किलोमीटर में था? पूरा एरिया आपसे पूछ रहा है, तो सही उत्तर हो जाएगा तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। ऑप्शन डी पे दिया गया तो यही सही उत्तर हो जाएगा। अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा हड़प्पा का सर्वेक्षण किस वर्ष किया गया? ये आपका मतलब कि चौबीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया कि अलेक्जेंडर कनिंघम ने हड़प्पा का सर्वेक्षण किस वर्ष किया था? तो अठारह सौ पचहत्तर में। मनके बनाने का मुख्य केंद्र, देखिए सभी प्रश्न अभी तक पच्चीस तक मतलब कि ज्यादातर प्रश्न आपको हड़प्पा सभ्यता से ही मिला है और ऐसे ही फाइनल बोर्ड एग्जाम में भी होगा, ज्यादातर प्रश्न इसी चैप्टर से मिलते हैं। तो मनके बनाने का मुख्य केंद्र कहाँ पे था? तो ये आपका चुन-, चन्हुदड़ो में था, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, छब्बीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है।
कि बौद्ध स्थल बोध गया कहाँ अवस्थित है? बिहार में, तो सभी विद्यार्थी जानते हैं। अमरावती का स्तूप जो है किस राज्य में? तो 26 का याद रखेंगे, ऑप्शन ए सही उत्तर है। अमरावती का स्तूप आंध्र प्रदेश में है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न अब आपके स्क्रीन पे ये रहा। पूरा हम लोग सब्जेक्टिव प्रश्न की भी चर्चा करेंगे। बौद्ध स्थल राजगीर, तो राजगीर भी कहाँ पे है? बिहार में ही है, इसमें कुछ नहीं सोचना है। 28 का ऑप्शन ए आपको सही उत्तर करके आना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 29 नंबर प्रश्न कह कौन सा संप्रदाय भगवान विष्णु और उनके अवतारों की भक्ति में विश्वास करता है? तो वैष्णव समुदाय। कौन करता है? तो वैष्णव समुदाय। जादू टोना और दैनिक अनुष्ठानों का वर्णन किस वेद में है? तो ये अथर्व वेद में है, ठीक है, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह मैंने 30 में 30 का सही उत्तर बताया, आप कोई भी 25 बना लेंगे इसमें से। अब आइए सब्जेक्टिव प्रश्न मैं पूरा आपको दिखा दे रहा हूं, फिर मैं इसका उत्तर करा दूंगा। सब्जेक्टिव प्रश्न का भी एक ही वीडियो में देखिए, सब्जेक्टिव प्रश्न यहाँ पे पूछा गया, 10 प्रश्न है, यहाँ पे देख लीजिएगा, इसमें से कोई भी 5 प्रश्न का जवाब देना है, ज्यादातर आपके हड़प्पा सभ्यता से ही प्रश्न है। फिर नीचे की तरफ बढ़े, इसमें से कोई पांच का जवाब मैं अभी आपको इसका उत्तर भी लिखा दूंगा। और यहाँ पे देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है और इसमें से आपको किन्हीं तीन प्रश्न का जवाब देना है। इस तरह आपका question paper का the end हो जाता है। आइए अब इसमें से तीन का उत्तर देखते हैं और ऊपर वाले में से पांच का आंसर। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, मैं इसी तरह आपके सब्जेक्टिव का उत्तर तैयार किया हूं ताकि ये सब उत्तर जाकर आपको टू द पॉइंट लिखना है। अगर यहाँ पे या बोर्ड एग्जाम में पूछे तो, जैसे पूछा था हड़प्पा सभ्यता के चार प्रमुख स्थल का नाम लिखिए, तो हड़प्पा सभ्यता का मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल, धौलावीरा, राखी गढ़, ये सभी मैं लिख दिया हूं, चार ही आप लिखेंगे। ऐसे ऐसे देखिए प्रश्न आपको ये नहीं याद है फिर भी ऑब्जेक्टिव में ही हड़प्पा सभ्यता के चार से अधिक स्थल का नाम दिया है तो वो भी आप लिख सकते हैं। कार्बन चौदह पद्धति क्या है, तो आप जानते हैं जीवाश्म जो मिलता है उसका एज पता लगाने के लिए कार्बन चौदह पद्धति का प्रयोग होता है। हड़प्पा सभ्यता के लोग किसका पूजा करते थे, तो हड़प्पा सभ्यता के लोग गेंडा वाला जो मतलब सिंह वाला जानवर था, संभवतः गेंडा, पशुपति शिव का, उसके साथ साथ वृक्ष, पशु, सांप आदि का पूजा करते थे, लेकिन मंदिर वगैरह का साक्ष्य नहीं है, तो उस तरह लिख देना है। हड़प्पा सभ्यता के पूर्वी और पश्चिमी भाग, तो पूर्वी भाग आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश और पश्चिमी भाग सुतका गेंडोर पाकिस्तान तक फैला हुआ था, तो इस तरह लिख देंगे। स्तूप क्या है, तो बौद्ध धर्म में स्तूप का काफी महत्व है, पूरा यहाँ पे उत्तर लिख देना है। पांच हम लोग का यहाँ पे कंप्लीट हो गया। आगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न था कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों के धार्मिक जीवन, तो यहाँ पे बता दिया गया। वाणिज्य और व्यापार हड़प्पा सभ्यता के लोग कैसे करते थे, यहाँ पे उत्तर है। भगवान बुद्ध के उपदेश का वर्णन यहाँ पे कर दिया गया। तो इस तरह आपका पूरा उत्तर कंप्लीट हुआ। चलिए मैं बता दे रहा हूं कि पूरा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का पीडीएफ आप कैसे डाउनलोड करेंगे। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए और गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम A r carrier point, spelling अब आप समझ चुके हैं, इस तरह सही से स्पेलिंग लिखकर टाइप करके सर्च कीजिएगा, आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा और सबसे ऊपर इस तरह A r carrier point dot com website show होगा।
सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने A r carrier point dot com official website इस रूप में ओपन हो जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, थोड़ा सा नीचे की तरफ बढ़िएगा और क्लास ट्वेल्व वाले सेक्शन में आपको पहुंच जाना है। यहाँ पे देखिए मिल जाएगा क्लास ट्वेल्व का सेक्शन और इसमें पढ़ लीजिएगा कहाँ पे लिखा गया है BSEB 12 arts monthly exam का question paper के साथ आंसर, या इसमें अपना सब्जेक्ट वाइज भी आप खोज सकते हैं, या इतना नहीं खोजना है तो सबसे ऊपर या कहीं पे भी मिल जाए आर्ट्स का question paper with answer. Simple सा जैसे सबसे ऊपर है तो इस पे हमने क्लिक कर दिया। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए कुछ इस तरह आर्ट्स एग्जाम के बारे में सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे जानकारी ओपन हो जाएगा। जिस सब्जेक्ट का चाहिए, जिसका भी आपका एग्जाम शेष है, सभी का यहाँ पे प्रश्न पत्र उत्तर के साथ अपडेट कर दिया गया है। जिस सब्जेक्ट का चाहिए उसके सामने बने हुए क्लिक here पे आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। जैसे हम लोग को हिस्ट्री का चाहिए तो हिस्ट्री है, यहाँ पे क्लिक here बना है, सिंपल सा आपको इस क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे मैंने आपके सामने देखिए एक एक काम करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे लाइव, तो मैंने हिस्ट्री के सामने बने हुए क्लिक here पे क्लिक किया, आपके सामने हिस्ट्री एग्जाम के बारे में एक एक जानकारी ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिएगा एक बार कंफर्मेशन के लिए कि हाँ इतिहास का है। और यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो हिस्ट्री का कब एग्जाम है, किस शिफ्ट में, पूरा जानकारी। तीस में तीस का सही उत्तर है, कोई पच्चीस यहां से भी देखकर बना सकते हैं। ऐसे में पूरा question paper का आपको मतलब कि सॉल्यूशन करा दिया। सब्जेक्टिव का चाहिए आंसर वाला पीडीएफ तो यहाँ पे डाउनलोड बटन बना है, यहाँ पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। या नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ से देख देख कर लिखना है, तो जो मैं आपको दिखा रहा था यहाँ से पूरा प्रश्न पत्र उत्तर के साथ अपडेट है, तो देख देख कर भी एक एक प्रश्न का उत्तर आप लिख सकते हैं। क्लास ट्वेल्व के सितंबर वाले मासिक परीक्षा का जिन भी विद्यार्थियों का हिस्ट्री का पेपर से मैं पूरा पेपर का सॉल्यूशन करा दिया ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव के उत्तर के साथ। पीडीएफ वगैरह डाउनलोड करना है, पूरा पेपर का सॉल्यूशन देखना है तो A r carrier point dot com website के क्लास ट्वेल्व वाले सेक्शन में कैसे आप चेक करेंगे मैंने अभी बताया कि जहां पे लिखा होगा आर्ट्स ऑल सब्जेक्ट, उस पर क्लिक करके हिस्ट्री के सामने बने हुए क्लिक here पे क्लिक करके पूरा उत्तर और, और सब्जेक्टिव का पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।